जय सेवा जय गोंडवाना सगाजनों, सभी गोंडवाना वासियों का gondwana's Gondi lan चैनल पर स्वागत है। सगाजनों आज हम प्रेजेंट टेंस में Helping verbs किस प्रकार से बनते हैं सगाजनों इसके ऊपर आज हम डिटेल्स में देखेंगे। तो सगाजनों जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में पढ़े थे, जैसे कि जो आडाम डमरू की धुन में से जो आडाम जो स्वर निकल आडाम जो आवाज़ निकलती है, तो सगाजनों हमारे जो पाहन्दी पारी कुपार लिंगो बाबा है वो कैसे उसको किस प्रकार से पढ़ते हैं। जैसे कि मान लीजिए अडम आडाम इडम इडम उड़ाम उड़ाम, इस प्रकार से जो धुन निकलती है ना सगाजनों, वो जो है फिर ये धुन निकलने के बाद जो सगाजनों उनको अलग प्रकार से यानी उच्चारण करते हैं। जैसे कि मैंने बोला यहाँ पे आडाम है ना, आडाम, आडाम से क्या निकलता है आम है ना, ये क्या आम, ये क्या है क्रियापद की मूल धातु। तो सगाजनों इससे सगाजनों Helping verb निर्धारित किए जाते हैं। तो सगाजनों जैसे कि आज हम न्यूटर वाले जो कर्ता होते हैं, जैसे कि पेड़ पौधे पशु पक्षी, इनके साथ सगाजनों ये जो Helping verb है, है ना, ये किस प्रकार से हम उसके साथ मैच करते हैं, इसके ऊपर सगाजनों आज हम डिटेल्स में देखेंगे देखेंगे। तो सगाजनों अगर आपने वो पुराना वीडियो देखा नहीं होगा तो इससे पहले वाला तो अगर आपने देखा नहीं होगा तो उसको एक बार ज़रूर देखेगा चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर। और सगाजनों हम जो Gondi language पढ़ रहे हैं सगाजनों ये पूरा बेसिक से पढ़ रहे हैं, यानी शून्य से पढ़ रहे हैं। जैसे कि सगाजनों हमने जैसे कि डमरू की धुन में से जो कर्ता की रचना होती है, है ना, कर्ता यानी सर्वनाम की रचना होती है, उसको डिटेल्स में पढ़े। और सगाजनों जैसे कि हमने अभी जो सहायकारी क्रियापद बनता है, है ना, तो इसको भी सगाजनों हम डिटेल्स में पढ़ रहे हैं, एकदम बारीकी से पढ़ रहे हैं। और सगाजनों ये विश्व की ऐसी ऐसी लैंग्वेज है, पूरी सुपीरियर लैंग्वेज है, ऐसा लैंग्वेज सगाजनों किसी भी लैंग्वेज में देखने को नहीं मिलेगा। तो सगाजनों अन्य भाषा में आप लोगों को जैसे कि शब्द देखने को मिलते हैं, जैसे कि क ख ग घ, तो सगाजनों ये जो शब्द है ये अपने गोंडी भाषा से निकले हैं। जैसे कि डमरू की धुन में से जैसे आवाज़ निकलता है कड़ंग खड़ंग गड़ंग घड़ंग, इस प्रकार से जो धुन निकलते हैं ना सगाजनों, तो फिर अपने जो कुपार लिंगो उसको किस प्रकार से पढ़ते हैं, जैसे कि कन खन गन घन हन, इस प्रकार से जो पढ़ते हैं ना सगाजनों उसका उच्चारण करते हैं ना, तो सगाजनों अपनी लैंग्वेज में से ही है। और सगाजनों आज आज ट्वेंटी वन फरवरी है, आज इंटरना इंटरनेशनल लैंग्वेज डे है, है ना। तो सगाजनों विश्व में जितने भी लैंग्वेजेस है उन सभी लैंग्वेजेस का मैं दिल से मान सम्मान और शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और सगाजनों अपनी लैंग्वेज को जैसे कि दो फरवरी को मनाया जाता है, है ना, और आज इंटरनेशनल लैंग्वेज डे मनाया जाता है, जैसे वो जो कि वो बांग्लादेश के निर्माण के वक्त चालू था उनका विद्रोह, है ना। तो सगाजनों जैसे कि आज हम पढ़ेंगे, तो जैसे कि सगाजनों जो हमारे जैसे कि जो स्वर होते हैं, है ना, स्वरों के अनुसार क्या होते हैं सगाजन हमारी क्रियापद की सॉरी स्वरों के अनुसार सगाजन हमारी सर्वनाम की रचना होती है। और सगाजन उसी के सिमिलर हम जैसे कि हमारे जो दो स्वर निकलते हैं, है ना, जैसे कि अ और आ, है ना, तो इससे सगाजन हम सहायकारी क्रियापद बनाते हैं। जैसे कि आप लोगों को दिख रहा होगा सगाजनों अड़म आड़म, है ना, तो इसमें से तो सगाजन आज जो हम आड़म, है ना, ये जो आड़म जो धुन निकलते सगाजनों इसके ऊपर डिटेल्स में देखेंगे। तो सगाजनों कल जो हम अम धातु से पढ़ेंगे। तो जैसे कि सगाजनों पढ़ते अभी, जैसे कि सगाजनों आडाम है ना, ये क्या है आडाम, ये क्या है डमरू की धुन में से आवाज़ निकलता है, तो आडाम है ना। तो फिर सगाजनों इसमें से जो है सगाजनों हम आम धातु इसमें से सगाजनों ये जो डा है, है ना, डा को हटा देते हैं, फिर सगाजनों हमारे पास क्या बचता है आम, है ना, हमारे पास क्या बचता है आम। तो इसका मतलब क्या होता है सगाजनों, हो या तो है, है ना, इस प्रकार से। तो हम इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ है या तो हो, है ना, इस प्रकार से। तो सगाजन इसका जो उपयोग है हम जैसे कि सहायकारी क्रियापद में भी यूज करते हैं और मुख्य क्रियापद में भी यूज करते हैं। तो सगाजनों अभी हम डिटेल्स में देखेंगे। जैसे कि सगाजनों, सगाजनों यहाँ पे देखिए मड़ंग शब्द है ना, मड़ंग शब्द से हमने किस प्रकार से इसकी रचना की थी, मन निकला है ना। तो मन कैसे सगाजनों हमारा एक मूल धातु भी है और उससे हम सहायकारी क्रियापद बनाते हैं। तो सगाजनों आज का हमारा जैसे कि आडाम है ना, आडाम का मतलब क्या होता है आम, है ना, आम, आम क्या, आम का मतलब क्या होता है। तो इसी के ऊपर देखेंगे सगाजनों आज हम। जैसे कि सगाजनों मान लीजिए कोई एक बिल्ली है, कोई कुत्ता है, कोई पेड़ पौधे पशु पक्षी है, कोई टेबल है, कोई भी नपुंसक लिंग जो भी वस्तु ही है, है ना, उसके लिए हम जैसे कि हड़ंग, हड़ंग जो हड़ंग जो धुन निकलते हैं ना सगाजनों डमरू की आवाज़ में से, उसी के ऊपर हम पढ़े थे। तो अभी देखिए यहाँ पे हिद है ना, जैसे कि अभी हिद आंद है ना, हिद आंद, इसको आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, हिद आंद है ना, तो या फिर हिद आंदू है ना। तो सगाजनों इसका जो मतलब होता है यह है, और इंग्लिश में बोले तो हम this is, okay, इस प्रकार से। और देखिए सगाजनों ये जो है जो हमारे पास में जो वस्तु है उसके लिए सगाजनों हम हित के हमारा एक कर्ता है उस और उसी के सिमिलर सगाजन हमने एक सहायकारी क्रियापद लिया है, है ना। तो सगाजनों जैसे कि सर जॉन मार्शल ने बताया था हमें, जैसे कि सर जॉन मार्शल बता गए हैं कि जो गोंडी भाषा है जो बोले ये स्वर प्रत्यय के अनुसार इसके रूपग्राम बनते बोले, है ना। तो सगाजनों आप लोगों को मैं वही डिस्कस करके बताऊंगा। जैसे कि सगाजनों यहाँ पे जिस प्रकार यहाँ पे द लगता है उसी प्रकार सगाजनों अंत में भी द आना चाहिए, है ना। जैसे कि सगाजनों मान लीजिए यहाँ पे मैं हिदू लेता हूँ, है ना, हिदू, तो यहाँ पे दू देखिए या तो अंदू, है ना, तो इस प्रकार भी लिख सकते हैं आप, ओके। यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो यहाँ पे सगाजनों लास्ट वाला जो वर्ण है, है ना, वो भी अंत में आना चाहिए वर्ण, ओके। जैसे कि द है ना, द प्लस वो, इस प्रकार से। तो अभी सगाजनों हम इसको सेंटेंस के थ्रू पढ़ते हैं। जैसे कि मैं बोलता हूँ। हाँ सगाजनों एक बात और ध्यान में रखिएगा, अगर मान लीजिए सगाजनों अगर वो स्त्रीलिंग शब्द रहे तो उसके लिए सगाजनों हम आंद या तो आंदू शब्द लेंगे, आंद या तो आंदू हमारा सहायकारी क्रियापद लेंगे। अगर वो पुरुष लिंग रहे, जैसे कि मान लीजिए कुत्ता है, कुत्ता क्या है, एक पुरुष लिंग है, कुत्ती क्या है, एक स्त्रीलिंग है। तो जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे हिद सिट्टी नाय ही सिट्टी नाय आंद है ना, इस प्रकार से। तो जैसे कि सगाजनों यहाँ पे द लगता है उसी प्रकार द यहाँ पे लगाएंगे। तो इसका मतलब क्या होता है सगाजनों, यह यह कुत्ती है, है ना, दिस इज बीच, ओके, इस प्रकार से बोलेंगे हम। अगर देखिए सगाजनों इसमें क्या है अभी, अगर वो पुरुष लिंग रहे, अगर मान लीजिए वो कुत्ता रहे, तो हम क्या उसके लिए यूज क्या करेंगे, जैसे कि ये जो है ना आंध, तो इसके लिए हम आंदूर, ओके ना, आंदूर यानी इसका मतलब होता है है, ओके ना, ये भी है है और ये भी है है, मगर आपको ये पता होना चाहिए वो पुरुष लिंग है या स्त्रीलिंग है। अगर वो पुरुष लिंग होगा तो उसके लिए आंदूर लगाएंगे, स्त्रीलिंग रहे तो उसके लिए आंध है ना, आंध या तो आंदू, इस प्रकार से यूज करेंगे। तो जैसे कि सगाजनों ये क्या होगा पास के व्यक्ति के लिए, ये किस में हम पढ़ते हैं, थर्ड पर्सन में, थर्ड पर्सन में। जैसे कि अभी क्या है पास में है ना, तो अभी इसको हम पढ़ेंगे दूर के वस्तु के लिए। जैसे कि हाथ आंध या तो आंदू है ना, इसी में सगाजनों मैं लिख देता हूँ आंदूर। आंदूर हम किसके लिए यूज करते हैं, जैसे कि हम बोलते हैं ना और आंदूर है ना, तो सगाजनों ये जो सहायकारी क्रियापद है ना, ये जो सहायकारी क्रियापद है आंद या तो आंदू, ये हमेशा हम हिद हिदू इसके लिए यूज करते हैं, है ना, हिद हिदू हेर होर इनके लिए यूज करते हैं, ओके। तो आपको सगाजनों इसके ऊपर ध्यान में रखना है। जैसे कि अब बोलूँगा मैं हाथ हाथ बिलाल आंद है ना, हाथ बिलाल आंद, इस प्रकार से। तो सगाजन इसका मतलब क्या होता है, दैट इज कैट है ना, दैट इज अ कैट यानी वह बिल्ली है, दैट इज अ कैट वह बिल्ली है। हाथ का मतलब क्या होता है वह, बिलाल का मतलब क्या होता है बिल्ली, ओके है। आंद का मतलब क्या होता है है, ओके। हम किस प्रकार से बोलेंगे, हाथ बिलाल आंद है ना, हाथ बिलाल आंदू, इस प्रकार से आप यूज कर सकते हैं, ओके। <clears throat> अगर सगाजनों उसमें अगर वो पुरुष लिंग रहे, जैसे कि बोक्याल है ना, बोक्याल, उसको हम बोक्याल रहा तो उसके लिए हम यूज क्या करेंगे, आंदूर, जो मेल कैट होते हैं ना उसके लिए हम आंदूर यूज करेंगे। ओके, तो सगाजनो इसको नोट करके रखिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अभी देखिए सगाजनो हमने क्या पढ़े थे, सिंगुलर पढ़े थे। अभी जो पढ़ेंगे सगाजनो हम पास के व्यक्ति के लिए, जैसे कि हित को लेते हम, तो इसका अनेक क्वेश्चन क्या होता है सगाजनो, हेर्क, है ना, पास के व्यक्ति के लिए हित आंदुंग, हित आंदुंग यानी इसका मतलब होता है ये है, है ना। जैसे कि हेर टेबल कांदुंग, है ना, हेर टेबल कांदुंग, इस प्रकार से हेर टेबल कांदुंग, है ना, इस प्रकार से यूज करते हैं हम उसे। अभी जो सगाजनो इसमें देखिए, अभी हाथ में देखिए ये क्या दूर के लिए होर्क आंदुंग, या तो आप आंदुंग आंदुंग भी बोल सकते हैं। ओके, आपके ऊपर चॉइस है। जैसे कि इसका मतलब होता है वे है, है ना, होर्क आंदुंग यानी वे है, इस प्रकार से। तो जैसे कि सगाजनो मैं बोलता हूँ ये क्या अभी ब्लैक बोर्ड है ना, ब्लैकबोर्ड है, इसको बोलूँगा मैं जैसे कि होर्क ब्लैक होर्क ब्लैकबोर्ड आंदुंग, है ना, होर्क ब्लैकबोर्ड आंदुंग, इस प्रकार से। तो सगाजनो आप लोगों को मैंने समझाने के लिए कुछ सेंटेंस लिया हूँ, जैसे कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट और वर्ब, है ना। तो इस प्रकार से सगाजनो हम वाक्य की रचना किस प्रकार से बना सकते हैं। तो सगाजनो मैंने छोटे से सेंटेंस लिया हूँ आप लोगों के लिए, आप लोग इसे ध्यान से सुनेगा, ओके, ध्यान से देखिएगा। तो सगाजनो मान लीजिए जैसे कि हमें इंग्लिश लैंग्वेज में क्या आता है सगाजनो, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर उसके बाद में वर्ब आता है, चाहे वो Helping वर्ब रहो या तो फिर मेन वर्ब रहो, है ना। और उसके बाद में आता है सगाजनो अंत में ऑब्जेक्ट। और सगाजनो जैसे कि Gondi language में क्या आता है, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर उसके बाद में ऑब्जेक्ट आता है, फिर उसके बाद में क्रियापद आता है। तो सगाजनो आप लोग यहाँ पे ध्यान में ध्यान से देखिएगा, ओके ना। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को समझाने के लिए बताया वो किस प्रकार से सेंटेंस बना सकते हैं अपन। जैसे कि सगाजनो आमोट इंडियन कांदोम, है ना, आमोट इंडियन कांदोम यानी इसका मतलब होता है सगाजनो हम इंडियन है, है ना। यानी इंडियन का मतलब क्या होता है सगाजनो, जो भी हमारी स्त्रियाँ है, जो गुंडियन स्त्रियाँ है, तो उसके लिए सगाजनो हम इंडियन शब्द यूज करते हैं, है ना। तो सगाजनो इसके ऊपर मैं डिटेल्स में समझाऊंगा ये शब्द किस प्रकार से बनता है। तो तो फिर आता है सगाजनो, यहाँ पे देखिए हमारा सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट को क्या बोलते हैं हम गोंडी भाषा में कयुमियाल, ये उंडे ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट इंजर सगाजनो कयोम, ओके, Helping वर्ब इंजर सगाजनो सादासी न्यूजेक, ओके, यानी आंदोम क्या हमारा Helping वर्ब है और इंडियन क्या हमारा ऑब्जेक्ट है। तो अभी जब देखिए सगाजनो सेकंड सेंटेंस देखिए अभी, उंदी रंड मून नालुंग, है ना। तो सगाजनो इमा कोटप्पाल आंदुनी, यानी हम ऐसे बोलते इमा कोटप्पाल आंदुनी, यानी तुम कोटप्पाल हो, है ना। तो सगाजनो सब्जेक्ट क्या हमारे यहाँ पे इम्मा, है ना। ऑब्जेक्ट क्या लिया सगाजनो हमने यहाँ पे कोटप्पाल लिया, और Helping वर्ब क्या लिया सगाजनो हमने आंदोनी, है ना। तो अभी जो देखिए सगाजनो मुंडोर क्वेश्चन सगाजनो अपलो जसो और ठम्माल अंदूर, और ठम्माल अंदूर। सगाजनो और, और का मतलब क्या होता है सगाजनो वह, ठम्माल का मतलब क्या है, एक पुरुष लिंग क्या है, नाम है, है ना। आंदूर क्या हमारा Helping वर्ब है, यानी सहायकारी क्रियापद है। तो जैसे कि इसका मतलब होता है वह ठम्माल है, है ना, वह ठम्माल है, यानी दूर है अपने से, दूर, दूर के व्यक्ति के लिए हम कौन सा सब्जेक्ट यूज करते हैं, और, है ना, यानी वह ठम्माल है, इस प्रकार से। तो अभी सगाजनों इसमें देखिए अनेक क्वेश्चन किस प्रकार से बनाते हैं हम। और गुंडे पुनेम कांदूर, है ना, और गुंडे पुनेम और गुंडे पुनेम कांदूर। तो इसमें सगाजनों इसका मतलब क्या होता है, वे Gondi धर्मी हैं, है ना, वे गंडी Gondi धर्मी है। तो सगाजनों ये जो ऑब्जेक्ट है हमने यहाँ पे अनेक वचनी लिया है, है ना, एक से ज़्यादा व्यक्ति है, इसीलिए हमने उनको क्या लिया, पुनेम। पुनेम का मतलब क्या था सगाजनों, धर्म, यानी सत्य मार्ग पर चलने वाला इंसान, है ना। फिर लास्ट में क्या लगाया सगाजनों हमने क प्रत्यय लिया इसमें, तो ये क्या होता है बहुवचन में। तो उसी प्रकार सगाजनों यहाँ पे जो र का लगता है ना सगाजनों, उसी प्रकार हमने यहाँ पे सहायकारी क्रियापद में भी र का प्रत्यय लिया है ना। तो इस प्रकार से अर्क उर्क, है ना, तो इस प्रकार से। तो सगाजनों इसका मतलब क्या होता है, वे Gondi धर्मी है। तो हम इसको पास में, पास के व्यक्ति के लिए बोल सकते हैं, जैसे कि ये Gondi, ये Gondi धर्मी है, तो हम उसके लिए सेंटेंस कैसा यूज करेंगे, ये Gondi, एर Gondi पुनेम कांदुर, है ना, इस प्रकार से एर Gondi पुनेम कांदुर, है ना, आंदुर, इस प्रकार से, यानी ये Gondi धर्मी है, है ना। जैसे कि हम बोलेंगे अद अद Gondi पुनेम, अद Gondi पुनेम पुनेमी आंद, है ना, यानी वह Gondi धर्मी है, जो कि हम स्त्री के लिए यूज कर रहे हैं। तो सगाजनों इस प्रकार से हमारा क्या था लेक्चर था। तो सगाजनों आप लोगों को मैंने पूरा डिटेल्स में समझाया शब्दों की रचना किस प्रकार से बनती है, है ना। तो इसके मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा उसका ला। और सगाजनों इसकी रचना किस प्रकार से होती है सगाजनों पूरा बारीकी से बताए हो। तो सगाजनों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय सेवा जय गोंडवाना। अगर सगाजनों वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट्स करना और शेयर करना।